नमस्कार, मैं डॉक्टर आरपी सोनकर एक बार फिर नए अपडेट्स के साथ हाजिर हूँ। प्रिय विद्यार्थियों, आज जिस मुद्दे पर मैं आपसे बात करूँगा वह यह है कि BHU UG ADMISSION की लेटेस्ट जानकारी क्या है। प्रिय विद्यार्थियों, आज के वीडियो में मैं जिस मुद्दे पर आपसे बात करूँगा वह यह है कि MOP UP राउंड या स्पॉट राउंड क्या होता है और आज यानी 15 नवंबर 2022 को सुबह 10 बजे से किन किन लोगों को MOP UP राउंड में शामिल होना चाहिए, मैं इस पर विस्तार से बात करूँगा। साथ ही साथ मैं आपको इस वीडियो में BCOM ऑनर्स और मैनेजमेंट ऑनर्स के सेवेंथ राउंड के कट ऑफ के बारे में भी विस्तार से बात करूँगा, जो faculty of commerce BHU main campus के लिए जारी किया गया है। इसके साथ ही साथ BA ARTS मेन कैंपस यानी एफएमसी एंड महिला महाविद्यालय के लिए जो ग्यारहवें राउंड का कट ऑफ कल यानी 14 नवंबर 2022 को घोषित किया गया है, उसके बारे में विस्तार से बात करूँगा। साथ ही साथ BA ARTS मेन कैंपस यानी एफएमसी एंड महिला महाविद्यालय के लिए दसवें राउंड का जो पेड सीट का कट ऑफ कल जारी किया गया था, उसको भी विस्तार से समझाऊँगा। साथ ही साथ मैं BA ARTS के सेवेंथ राउंड के कट ऑफ के बारे में भी विस्तार से बात करूँगा, जो एफिलिएटेड कॉलेजेस रेगुलर के लिए कल यानी 14 नवंबर को जारी किया गया था। इसके साथ ही साथ मैं बीए SOCIAL साइंस के ग्यारहवें राउंड के कट ऑफ के बारे में भी आपसे विस्तार से बात करूँगा, जो एफिलिएटेड कॉलेजेस के लिए कल यानी 14 नवंबर को जारी किया गया है। इसके साथ ही साथ कुछ महत्वपूर्ण अपडेट्स पर भी एक नज़र डालेंगे जो आपके एडमिशन से रिलेटेड है, एडमिशन से संबंधित है। प्रिय विद्यार्थियों, अब आइए एक एक करके एक एक मुद्दे को विस्तार से समझते हैं। सबसे पहले मैं बात करूँगा MOP UP राउंड या स्पॉट राउंड के बारे में। प्रिय विद्यार्थियों, MOP UP राउंड या स्पॉट राउंड का आज पहला दिन है, आज आरंभ हो रहा है 15 नवंबर 2022 को सुबह 10 बजे से। यह यूजी के लिए जारी किया गया है, यानी आज MOP UP राउंड के थ्रू यूजी के सारे कोर्सेस में MOP UP राउंड की शुरुआत की जाएगी। प्रिय विद्यार्थियों, आवश्यकता पड़ने पर इसे कल यानी 16 नवंबर 2022 को भी नियमित रखा जाएगा, जारी रखा जाएगा। प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी से मेरा विनम्र निवेदन है कि आप सभी लोग यदि MOP UP राउंड का फायदा लेना चाहते हैं, लाभ उठाना चाहते हैं, तो आप अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ सभी के कम से कम दो-दो फोटो स्टेट सेट के साथ और जितनी आवश्यक आपकी फीस है उस फीस के साथ आप संबंधित फैकल्टी में, यानी जिस कोर्स में आपको एडमिशन लेना है उस कोर्स के लिए उस फैकल्टी में सुबह 10 बजे, यानी आज 15 नवंबर 2022 को सुबह 10 बजे तक इन सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ निश्चित रूप से आप उपस्थित हो जाएं। प्रिय विद्यार्थियों, यह MOP UP राउंड या स्पॉट जो राउंड है सिर्फ BHU मेन कैंपस यानी एफएमसी एंड महिला महाविद्यालय के लिए किया जाएगा। कृपया इसे आप बहुत अच्छी तरीके से समझ लें। यानी आज इसके थ्रू सिर्फ BHU यानी एफएमसी एंड महिला महाविद्यालय में एडमिशन किया जाएगा। यह MOP UP राउंड मेन कैंपस यानी एफएमसी एंड महिला महाविद्यालय में रेगुलर के साथ साथ पेड के लिए भी किया जाएगा। प्रिय विद्यार्थियों, यह जो MOP UP राउंड है वह आपके इंडेक्स के आधार पर ही किया जाएगा। जिसका एडमिशन किसी कारणवश नहीं हो पाया उन्हें एडमिशन कराने का आज MOP UP राउंड या स्पॉट राउंड के थ्रू अंतिम मौका दिया जाएगा। प्रिय विद्यार्थियों, यह सभी कोर्सेज, चाहे वो BA ARTS हो, BA SOCIAL हो, BCOM हो, बीएससी हो, सभी तरह के कोर्सेज के लिए आज MOP UP राउंड की शुरुआत की जाएगी। प्रिय विद्यार्थियों, इसके साथ ही साथ यह BHU मेन कैंपस यानी एफएमसी एंड महिला महाविद्यालय में जहां तक कट ऑफ इसके पहले, यानी जो मैंने कट ऑफ आपको BA SOCIAL SCIENCE का बताया था, जितना तक पिछले राउंड में कट ऑफ गया था, ठीक है, रेगुलर का और पेड का, उस कट ऑफ से ऊपर तक के इंडेक्स में आने वाले बच्चों को ही MOP UP राउंड में मौका दिया जाएगा। यानी पिछले कट ऑफ से नीचे वालों का एडमिशन इस MOP UP राउंड में नहीं होगा। प्रिय विद्यार्थियों, जिनका एडमिशन BHU मेन कैंपस यानी एफएमसी एंड महिला महाविद्यालय में हो चुका है, उन्हें MOP UP राउंड में आने की आवश्यकता नहीं है। इसके साथ ही साथ जिनका एडमिशन एफिलिएटेड कॉलेजेस में भी हो चुका है उनको MOP UP राउंड में शामिल नहीं किया जाएगा, यानी उनको MOP UP राउंड के लिए आज BHU आने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप किसी कारणवश एडमिशन नहीं ले पाए हैं और आप MOP UP राउंड में आज समय से उपस्थित नहीं होते हैं तो आपको फिर दोबारा मौका नहीं दिया जाएगा। और MOP UP राउंड में जो सबसे पहले आएगा उसको सबसे पहले एडमिशन दिया जाएगा के तर्ज पर आप इस सुविधा का लाभ उठा सकते हैं। जिनका प्रेफरेंस किसी कारणवश समय से नहीं भर पाए, छूट गया और आपका इंडेक्स भी ज़्यादा है, इस हालात में आपको एडमिशन लेने का अंतिम मौका आज विश्वविद्यालय के द्वारा दिया जा सकता है, लेकिन प्रेफरेंसेस वालों को मौका दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा यह उपस्थित होने के बाद ही पता चलेगा। यानी प्रेफरेंसेस वाले विद्यार्थियों का एडमिशन हो ही जाएगा ऐसा कोई श्योरिटी नहीं है, कोई गारंटी नहीं है। प्रिय विद्यार्थियों, एक बार पुनः मैं आपसे विनम्र निवेदन करना चाहता हूं कि यह मॉपअप राउंड या spot round BHU main campus यानी एफएमसी एंड महिला महाविद्यालय के लिए आज किया जाएगा। कृपया मैं बार बार इसलिए कह रहा हूं कि आप समझ लीजिए, जिनका एडमिशन किसी कारणवश छूट गया था उनके लिए एडमिशन लेने का यह आज और कल अंतिम मौका रहेगा। यदि मॉपअप राउंड के द्वारा आज पूरी सीटें भर जाती हैं तो कल जो 16 को मॉपअप राउंड होना है वो नहीं होगा, और यदि नहीं होता, आवश्यकता पड़ता है तो इसे 16 को भी इसी तरीके से नियमित रूप से लागू किया जाएगा या सुचारू रूप से कल भी किया जाएगा। प्रिय विद्यार्थियों, आप अपने सभी ओरिजिनल, जैसा मैंने पीछे भी बात किया कि आप अपने सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ, फोटो स्टेट का कम से कम दो सेट के साथ और अपनी पूरी फीस के साथ आप अपने संबंधित फैकल्टी में समय से यानी 10 बजे से आप निश्चित रूप से उपस्थित हुए। एफिलिएटेड कॉलेजेस का जो मॉपअप राउंड है वह बाद में जिस तरह की हालत बनती है उसके हिसाब से उसका डेट घोषित विश्वविद्यालय के द्वारा किया जाएगा। इसकी सूचना आपको आपके पोर्टल पर भेज दी जाएगी। प्रिय विद्यार्थियों, एफिलिएटेड कॉलेजेस की जो काउंसलिंग है जैसे चल रहा था वैसे ही चलेगा, यानी इस मॉपअप राउंड या स्पॉट राउंड का एफिलिएटेड कॉलेजेस के एडमिशन के ऊपर कोई प्रभाव नहीं डालता है या इस मॉपअप राउंड का एफिलिएटेड कॉलेजेस के एडमिशन से कोई भी लेना देना नहीं है। प्रिय विद्यार्थियों, आगे मैं जो भी कट ऑफ आपको बताऊंगा कृपया आप उसे अच्छे तरीके से समझें, ध्यान से सुनें और यदि आप उस कट ऑफ के अंदर आते हैं तो आप डेडलाइन के अंदर अपनी फीस अवश्य जमा करेंगे। मैं इस वीडियो को सुबह सुबह इसलिए बना रहा हूं क्योंकि यह वीडियो आपके पास पहुंच जाए, जिससे आप सही जानकारी आपको हो जाए और बेवजह आप परेशान न हो, सही निर्णय लें। और साथ ही साथ जिन लोगों को इस मॉपअप राउंड के थ्रू लाभ मिलना है, जिनका एडमिशन होना है, वो अपनी पूरी तैयारी के साथ संबंधित जो फैकल्टी है उसमें समय से उपस्थित हो पाएँ। इसलिए इस उद्देश्य के साथ मैं यह वीडियो आपके पास भेज रहा हूँ। प्रिय विद्यार्थियों, अब आइए जल्दी से बिना देर किए हम BA ARTS का जो ग्यारहवें राउंड का कटाफ बीएचयू मेन कैंपस यानी एफएमसी एंड महिला महाविद्यालय के लिए रेगुलर के लिए जो घोषित किया गया था कल यानी 14 नवंबर 2022 को देर रात तक, उसे समझते हैं। प्रिय विद्यार्थियों, मैं यह आपको कटाफ समझाऊंगा, उससे पहले एक बात आप समझ लीजिए कि मैं BA ARTS के इस ग्यारहवें राउंड के कटाफ को तुलना कर रहा हूं। फर्स्ट राउंड का जो कटाफ जारी किया गया था, इस फर्स्ट राउंड के कटाफ से लेकर के ग्यारहवें राउंड का कटाफ यानी जो कल 14 नवंबर 2022 को घोषित किया गया है, उसको तुलनात्मक रूप से मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं और यह बताने की कोशिश कर रहा हूं कि पहले राउंड से लेकर के कल जारी किए गए ग्यारहवें राउंड में कितने अंकों की गिरावट मेन कैंपस यानी एफएमसी और महिला महाविद्यालय में रेगुलर के इंडेक्स में हुई है। तो आइए बिना देर किए हम समझते हैं। एफएमसी में जनरल का जो कटाफ है वह पहले राउंड में 313 था, जिसमें चार अंकों की गिरावट के साथ अब यह 309 तक पहुंच गया, यानी 309 पे एडमिशन BA ARTS में एफएमसी में जनरल कैटेगरी का हो रहा है। वहीं ओबीसी की बात करें तो 306 से सात अंकों की गिरावट के साथ अब यह दो सौ निन्यानवे तक चला गया है, जबकि एससी का कटाफ दो सौ सत्तावन से चार अंकों की गिरावट के साथ दो सौ तिरपन तक पहुंच गया है। वहीं एसटी के कटाफ में बारह अंकों की भारी गिरावट हुई है, अब यह 201 से एक सौ नवासी तक पहुंच गया है। वहीं अगर ईडब्ल्यूएस के कटाफ पर एक नज़र डालें तो छह अंकों की गिरावट के साथ अब इसका कटाफ 304 से लुढ़क कर दो सौ अंठानवे तक पहुंच गया है। अगर हम जल्दी से महिला महाविद्यालय में कटाफ की बात करें तो महिला महाविद्यालय में जनरल का कटाफ अब दो सौ अंठानवे से छह अंकों की गिरावट के साथ दो सौ बानवे तक पहुंच चुका है। वहीं ओबीसी का कटाफ दो सौ पचासी से नौ अंक लुढ़क कर दो सौ छिहत्तर तक पहुंच चुका है। अगर हम एससी कैटेगरी के कटाफ की बात करें तो 227 से 11 अंकों के भारी गिरावट के साथ यह 216 पर पहुंच चुका है। वहीं एसटी का जो कटाफ है 175 से 10 अंकों की गिरावट के साथ अब यह एक सौ पैंसठ तक पहुंच गया है। बात करते हैं ईडब्ल्यूएस के कटाफ की, जो सात अंकों की गिरावट के साथ अब दो सौ बानवे से दो सौ पचासी तक पहुंच गया है। प्रिय विद्यार्थियों, अब जल्दी से हम BA ARTS का जो पेड सीट का कटाफ जारी किया गया बीएचयू मेन कैंपस यानी एफएमसी एंड महिला महाविद्यालय का दसवें राउंड में कल यानी 14 नवंबर को, उसको भी साफ-साफ समझ लेते हैं। अगर हम एफएमसी में पेड सीट BA ARTS की बात करें तो दो सौ निन्यानवे गया है, यानी एफएमसी में पेड सीट में दो सौ निन्यानवे पर जहां एडमिशन हो रहा है, वहीं महिला महाविद्यालय में पेड सीट पर दो सौ इक्यानवे पर एडमिशन अभी चल रहा है, जो कट ऑफ कल यानी 14 नवंबर को जारी किया गया था। अब जल्दी से हम लोग BA ARTS के सेवेंथ राउंड के कट ऑफ की बात करते हैं, जो एफिलिएटेड कॉलेजेस के लिए रेगुलर के लिए कल यानी 14 नवंबर को जारी किया गया था। प्रिय विद्यार्थियों, इसको भी मैं आपको फर्स्ट राउंड के कट ऑफ से सातवें राउंड का कट ऑफ जो है उसके साथ तुलनात्मक रूप से आपको मैं डेटा बता रहा हूं, जिससे आप समझ पाएंगे कि पहला राउंड कहां से शुरू हुआ था और आज सातवें राउंड में सभी कैटेगरी और सभी कॉलेजेस में इंडेक्स घट करके कहां से कहां तक पहुंचा है और कितने अंकों की गिरावट हुई है। सबसे पहले यदि हम वीकेएम की बात करें एफिलिएटेड कॉलेजेस में, तो जहां फर्स्ट राउंड में यह कट ऑफ दो सौ उनहत्तर था, वहीं 55 अंकों की गिरावट के साथ अब यह 214 पर चला गया है। वहीं ओबीसी का कट ऑफ दो सौ छप्पन से इस सातवें राउंड में छिहत्तर अंकों के गिरावट के साथ अब 180 पर पहुंच गया है। वहीं एससी का कट ऑफ एक सौ पचासी से एक सौ चौंतीस अंकों की धुआंधार गिरावट के साथ 51 पे पहुंच चुका है, जबकि एसटी का कट ऑफ 96 से 29 नंबर की गिरावट के साथ सड़सठ तक लुढ़क गया है। वहीं ईडब्ल्यूएस के कट ऑफ की बात करें तो दो सौ इकसठ से तिहत्तर अंकों की महागिरावट के साथ इसका कट ऑफ एक सौ अट्ठासी तक लुढ़क गया है। वहीं अगर वीसीडब्ल्यू के कट ऑफ की बात करें तो दो सौ अड़सठ से पचपन अंकों की गिरावट के साथ अब यह एडमिशन 213 पर हो रहा है। वहीं ओबीसी का दो सौ छप्पन से छिहत्तर अंकों की भारी गिरावट के साथ यह कट ऑफ अब 180 तक पहुंच चुका है। वहीं एससी का कट ऑफ एक सौ सत्तासी से एक सौ छत्तीस अंकों की धुआंधार गिरावट के साथ मात्र इक्यावन पर पहुंच गया है। वहीं एसटी का कट ऑफ एक सौ चार से नौ अंकों की गिरावट के साथ पंचानवे पर पहुंच गया है, जबकि ईडब्ल्यूएस के कट ऑफ में दो सौ इकसठ से बहत्तर अंकों की गिरावट के साथ अब यह एक सौ नवासी पर चला गया है। वहीं एमपीजी की बात करें तो दो सौ उन्यासी जनरल का जो कट ऑफ है उसमें उनसठ अंकों की गिरावट के साथ अब यह 220 तक पहुंच गया है, जबकि ओबीसी के कट ऑफ जो है वो दो सौ चौंसठ से उन्यासी अंकों की गिरावट के साथ अब एक सौ पचासी तक पहुंच गया है। जबकि एससी का कट ऑफ अगर हम देखें तो एक सौ से 125 अंकों की पुनः धुआंधार गिरावट के साथ अब यह चौहत्तर तक पहुँच गया है, जबकि एसटी का कट ऑफ 133 से 29 अंकों के गिरावट के साथ 104 तक पहुँच गया है। वहीं अगर ईडब्ल्यूएस के कट ऑफ की बात करें तो दो सौ उनहत्तर से सतहत्तर अंकों की भारी गिरावट के साथ इसका कट ऑफ एएमपीजी में एक सौ बानवे तक पहुँच गया है। वहीं अगर डीएवी के कट ऑफ पर एक नज़र डालें तो जनरल का जो कट ऑफ है 340 से अंठावन अंकों की भारी गिरावट के साथ यह दो सौ बयासी पर पहुँच गया है, जबकि ओबीसी का कट ऑफ 334 से छप्पन अंकों की गिरावट के साथ 278 पर पहुँच गया है। अगर एससी के कट ऑफ पर एक नज़र डालें तो 290 से अंठावन अंकों की गिरावट के साथ जहाँ यह 232 तक पहुँच गया है, वहीं एसटी का कट ऑफ 250 से 107 अंकों की पुनः धुआंधार गिरावट के साथ एक पर पहुँच गया है। वहीं ईडब्ल्यूएस के कट ऑफ की बात करें तो 335 से 55 अंकों की गिरावट के साथ अब यह 280 पर पहुँच गया है। अब आइए बिना देर के हम बीए सोशल साइंस के ग्यारहवें राउंड के कट ऑफ की बात करते हैं और इसे साफ-साफ समझते हैं। यह बीए सोशल साइंस का ग्यारहवां राउंड का कट ऑफ एफिलिएटेड कॉलेजेस के लिए कल यानी 14 नवंबर 2022 को देर रात तक घोषित किया गया। अब आइए जल्दी से बिना देर के इसे साफ-साफ समझते हैं। अगर हम वीकेएम की बात करें एफिलिएटेड कॉलेजेस में तो यह दो सौ सैंतालीस से तीन अंक की गिरावट के साथ अब 244 तक पहुँच गया है। मैं पुनः साफ कर दूँ कि बीए सोशल साइंस का कटाफ इसके पहले मैंने दसवें राउंड का आपको बताया था, यानी मैं दसवें राउंड से ग्यारहवें राउंड को कंपेयर कर रहा हूँ, यानी दसवें से ग्यारहवें में कटाफ में क्या परिवर्तन हुआ इसे मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। यानी जनरल का कटाफ वीकेएम में दो सौ सैंतालीस से तीन अंक की गिरावट के साथ 244 पर पहुंच गया है। ओबीसी कटा का कटाफ 231 से सात अंकों की गिरावट के साथ 224 पर पहुंच गया है। एससी का कटाफ 175 से 35 अंकों की भारी गिरावट के साथ अब 140 पर पहुंच गया है, जबकि आठ अंकों के गिरावट के साथ संतावन से उनचास पर पहुंच गया है एसटी का कटाफ। वहीं ईडब्ल्यूएस के कटाफ में 9 अंक की गिरावट हुई है और यह 231 से लुढ़क कर अब 222 तक पहुंच गया है। अगर जल्दी से हम वीसीडब्ल्यू के कटाफ की बात करें तो 248 से तीन अंकों की गिरावट के साथ अब यह 245 पर पहुंच गया है, जबकि ओबीसी का कटाफ सात अंकों की गिरावट के साथ 231 से 224 पर पहुंच चुका है। वहीं एससी के कटाफ पर एक नज़र डालें तो 177 से सैंतीस अंकों की भारी गिरावट के साथ अब यह 140 तक पहुंच गया है, जबकि एसटी का कट ऑफ वीसीडब्ल्यू में चौंकाने वाला है, क्योंकि जो दसवें राउंड में 79 पर एडमिशन हो रहा था एसटी कैटेगरी का, इस कट ऑफ में 17 अंकों की बढ़ोतरी हुई है और यह कट ऑफ अब बढ़ करके 96 पर पहुंच गया है। और वहीं अगर हम ईडब्ल्यूएस की बात करें तो 231 से 8 अंकों की गिरावट के साथ कट ऑफ 223 तक पहुंच चुका है। जल्दी से अगर एएमपीजी के कट ऑफ पर बात करें तो 246 से 3 अंकों की गिरावट के साथ अब यह जनरल का कट ऑफ 243 तक पहुंच गया है, जबकि ओबीसी के कट ऑफ में 7 अंकों की गिरावट हुई है। अब यह 231 से खिसक करके 224 पर आ गया है। वहीं अगर एससी के कट ऑफ की बात करें तो 176 से 37 अंकों की भारी गिरावट के साथ यह 141 पर पहुंच गया है। और एएमपीजी में दो चीज़ें चौंकाने वाली हैं। पहली ये कि एसटी कैटेगरी का कट ऑफ जो दसवें राउंड में उनचास तक पहुंचा था, वही अब ग्यारहवें राउंड में छः अंकों की बढ़ोतरी के साथ इसका कट ऑफ अब 55 तक पहुंच गया है, जबकि ईडब्ल्यूएस के कटाव में किसी भी तरह के इंडेक्स में गिरावट नहीं हुई और अभी भी यह 231 पर रुका हुआ है। वहीं डीएवी के कटाव पर एक नज़र डालें तो दो सौ छियानवे से चार अंकों की गिरावट के साथ दो सौ बानवे पर पहुंच चुका है जनरल का कटाव, जबकि ओबीसी की स्थिति 255 से 5 अंकों की गिरावट के साथ 290 पर बनी हुई है। वहीं एससी के कटाव पर एक नज़र डालें तो दो सौ सड़सठ से 14 अंकों की गिरावट के साथ अब यह दो सौ तिरपन पर पहुंच गया है, जबकि एसटी का कटाव 30 अंकों के गिरावट के साथ 250 से 220 पर रुका हुआ है। ईडब्ल्यूएस की स्थिति यह है कि दो सौ पंचानवे से 4 अंकों की गिरावट के साथ अब यह दो सौ इक्यानवे तक पहुंच चुका है। अब आइए जल्दी से बिना देर किए हम लोग जो BCOM का जो कट ऑफ है उसके बारे में साफ-साफ समझते हैं। BCOM का जो सातवें राउंड का जो कट ऑफ है वह कल यानी 14 नवंबर 2022 को देर रात तक घोषित कर दिया गया। मैं पुनः BCOM ऑनर्स और मैनेजमेंट ऑनर्स के इंडेक्स को पहले राउंड से तुलना कर रहा हूं। पहले राउंड से और इस सातवें राउंड के बीच में इंडेक्स में कितनी गिरावट हुई है, इस चीज़ को साफ-साफ समझते हैं। मैं पुनः याद दिलाऊं, दिला दूं कि यह सातवें राउंड का कट ऑफ है जो बीएचयू मेन कैंपस यानी फैकल्टी ऑफ कॉमर्स के लिए जारी किया गया है। BCom honours and management honours का यह कट ऑफ। सबसे पहले हम BCom ऑनर्स की बात करते हैं, कट ऑफ की बात करते हैं फैकल्टी ऑफ कॉमर्स के लिए। तो जनरल की बात करें तो जहां फर्स्ट राउंड में यह कट ऑफ 611 था, वहीं सातवें राउंड में 42 अंकों की गिरावट के साथ अब यह पाँच सौ उनहत्तर तक पहुंच गया है जनरल का कट ऑफ। वहीं ओबीसी का हम बात करें तो पाँच सौ तिरपन से 38 अंकों की भारी गिरावट के साथ अब यह 515 पर एडमिशन हो रहा है। वहीं एससी का जो कट ऑफ है चार सौ चौवन से चौवन अंक के गिरावट के साथ अब यह 400 तक पहुंच गया है, जबकि एसटी का कट ऑफ 421 से एक सौ अंकों की धुआंधार गिरावट के साथ दो सौ बयासी तक पहुंच गया है। वहीं ईडब्ल्यूएस के कटाफ पर एक नज़र डालें तो पाँच सौ बहत्तर से सैंतालीस अंकों की गिरावट के साथ अब इसका एडमिशन 525 पर हो रहा है। वहीं अगर जल्दी से हम faculty of commerce management honours के कटाफ की बात करें तो पहले से और सातवें राउंड के कटाफ को आप इस अंतर के साथ समझ सकते हैं कि 613 से 46 अंकों के गिरावट के साथ जनरल का कटाफ अब पाँच सौ सड़सठ तक चला गया है। वहीं पाँच सौ तिरसठ से तिरपन अंकों के गिरावट के साथ ओबीसी का एडमिशन 510 में हो रहा है मैनेजमेंट में, जबकि एससी का कटाफ चार सौ तिरासी से पंचानवे की भारी गिरावट के साथ अब तीन सौ अट्ठासी तक पहुंच गया है। वहीं एससी के कटाफ में 509 से दो सौ उनतीस अंकों की धुआंधार गिरावट के साथ अब यह 280 तक पहुंच गया है। वहीं ईडब्ल्यूएस के कटाफ में चौवन अंकों की गिरावट हुई है और यह पाँच सौ उन्यासी से लुढ़क करके अब 525 तक पहुंच गया है। प्रिय विद्यार्थियों, सभी कटाफ में आने वाले स्टूडेंट्स को सूचना उनके पोर्टल पर भेज दी गई है। डेडलाइन के अंदर आप सभी लोग अपनी फीस निश्चित रूप से जमा करें। किसी भी तरह के अफवाह पर आप बिल्कुल ध्यान न दें। एडमिशन से रिलेटेड कोई विस्तृत जानकारी चाहिए तो आप बीएचयू के official website B H U online dot A C dot in पर निश्चित रूप से विजिट करें। कोई सवाल है, कोई जानकारी है तो कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। जैसे ही कोई नया अपडेट्स आता है मैं आपको हमेशा की तरह से साझा करता रहूंगा। जब तक कोई नया अपडेट्स नहीं आता है तब तक आप खुश रहें, अपना ख्याल रखें, जागरूक रहें, सकारात्मक रहें। आप सभी को एडमिशन की बहुत बहुत शुभकामनाएं।